कौन कहता है कि कम्पार्टमेन्ट परीक्षा देंगे तो भी फेल हो जाएंगे? ऐसा आपके दोस्त कहते होंगे जो आपका सिर्फ मजाक उड़ाते हैं। सीरियस मैं बोल रहा हूँ कि कोई इस बात की गारंटी ले ही नहीं सकता कि compartment exam देने पर भी लोग फेल होते हैं। ये अपनी अपनी मेहनत के ऊपर है भाई। आप मेहनत नहीं करोगे तो निश्चित रूप से आपको विफलता मिलेगी, सफलता तो मिलेगी नहीं। लेकिन वो दोस्त आपका जो आपको मजाक में कह रहा है, चिढ़ा रहा है, आपके मज़े ले रहा है, आपकी जगह जगह बेइज्जती कर रहा है कि compartment exam देने वाले भी पास नहीं होते हैं, एक बार जो फेल है वो फेल है, ऐसी बातें बहुत सारे लोग झेल रहे हैं। और मुझे कैसे पता चला, मेरा पंचानवे वीडियो वाला कोर्स लगभग 500-600 बच्चों ने लिया है, तो उसमें से मुझे एक बच्चे ने कॉल किया कि सर ऐसा ऐसा मेरे गांव का एक लड़का कह रहा है, वो कह रहा है कि तू compartment exam दे चाहे कुछ भी दे, तू फेल ही है, फेल ही हो जाएगा। मैंने उससे बोला कि बस आप इंतज़ार करो, 22 जुलाई का एग्ज़ाम जब हो जाएगा, एग्ज़ाम का रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद रिजल्ट लेके जाना उसके मुंह पे। और उसने एक बात बोला है, तुम उसकी जगह पर 100 बात बोलना। उसने एक बार मज़ा लिया ना, तुम उसका 100 बार मज़ा लेना, तुम भी अपने सही वक्त का इंतज़ार करो। तो यार आपके दिमाग को डिस्टर्ब करने वाले आपके पड़ोसी, रिश्तेदार, मित्र, पाटीदार, ये सारे लोग हो सकते हैं, इसमें से कोई हो सकता है। तो आपको अपना ध्यान, अपना समय लक्ष्य की तरफ लगाना है। लक्ष्य आपका 22 जुलाई है compartment exam. तो बेटा ध्यान से सुनना मेरी बात को, मैं जो बातें बताऊंगा आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदे वाली होंगी। बारिश का समय है, हर रोज़ कहीं ना कहीं बारिश हो ही रहा है, तो आप ऐसे समय में बड़े आसानी से अपने दोस्तों से दूरी बना सकते हो, रिश्तेदारों से दूरी बना सकते हो। अपने घर में बंद कमरे में पड़े रहो, घर के अंदर पड़े रहने की आदत नहीं है, फिर भी अपने आप को सोचो कि तुम्हें कोई सज़ा मिल गई और वो सज़ा काटने के लिए तुम्हारा घर ही जेल के रूप में तुम्हें मिला है। तुम उसी जेल में बंद रहो, पुस्तकें पढ़ो, कापी कलम ले लो, अच्छे टीचर की वीडियो देखो, और अगर वीडियो नहीं देखना चाहते हो तो सेल्फ स्टडी ही करो। एग्जाम्पल सिर्फ तैयार करके जाओगे तभी भी तुम्हारा कल्याण हो जाएगा। अच्छे टीचर नहीं मिलते हैं तो खराबी टीचर का देखो, कोई भी यूट्यूब पर वीडियो डालता है तो वो सोचता है कि मेरी वीडियो बहुत अच्छी बने और बहुत ज़्यादा लोग देखें। तो अगर यूट्यूब पर आप गए हैं, मैथ की वीडियो आपने देखना शुरू किया किसी का, तो पूरा देखिए भाई, क्योंकि जिसने भी बताया है ना उसने अपना पूरा प्रयास किया है कि 100% सही हो, अच्छा हो, ज़्यादा चले। तो कुल मिला जुला करके आप थोड़ा ताने सुन लीजिए, थोड़ा वक्त इंतज़ार कर लीजिए। 22 जुलाई के बाद आप खुद अपने आप से पूछ पाएंगे और अपने आप को संभाल पाएंगे कि आपका रिजल्ट कैसा आने वाला है। क्योंकि कॉपी लिख के आओगे तो अपना दिल कहेगा कि पास हो जाएंगे, कॉपी अधूरी छोड़ के आओगे, बनावटी लिख के आओगे तो अपना दिल कहेगा कि पता नहीं क्या होगा। तो अगर आपका दिल ये कहता कि पता नहीं क्या होगा, तो निश्चित रूप से आपने कॉपी में ढंग से लिखा नहीं, आपने तैयारी ढंग से किया नहीं, और इसका नतीजा आपको झेलना पड़ेगा।
तो अगर आप परेशान हैं कि क्या मैं पढ़ूं क्या छोड़ूं, तो आप किसी के पास मत जाइए, सिर्फ मुझे मेरे फ़ोन नंबर पर कॉल कीजिए। स्क्रीन पे मेरा नंबर है, इस पर आप फ़ोन करिए, मैं आपको 16 घंटे की वीडियो दूंगा। 16 घंटे की वीडियो देख करके आप कम्पार्टमेंट परीक्षा में 100 में से 60-70 नंबर बड़े आसानी से ला सकते हो। और 16 घंटे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। चाहोगे तो 3 दिन में 5-5 घंटा का समय निकाल के अपने 24 घंटा में से 19 घंटा आप अपने पास रखो, 5 घंटा मुझे दे दो, मेरी वीडियो को दे दो, 3 दिन में तुम ये 16 घंटे का पूरा कवर कर लोगे और अगले 2 दिन में इसको रिपीट कर लोगे, दोहरा लोगे। 100 नंबर का पेपर होगा, मैं ये नहीं कहूँगा कि 100 में 100 पाओगे, लेकिन इस बात को ज़रूर मैं कहूँगा कि 100 में तुम 60 70 65 ज़रूर पाओगे। लेकिन कब? ये 16 घंटे की वीडियो देख देख के प्रैक्टिस करोगे, लिखोगे तब, अपने घर पे रहोगे तब, बंद कमरे में रहोगे तब, सोशल मीडिया से दूरी, मित्रों से दूरी, रिश्तेदारों से दूरी, चौराहे पे जाना थोड़ा दिन बंद करो, चाट चाउमीन बर्गर की दुकानों पर जाना थोड़ा दिन बंद करो, अपने आप को 100% दे दो परीक्षा में। 100% दोगे तो कुछ परसेंट पाओगे ना। कहते हैं ना कि कुछ दोगे तभी ना कुछ पाओगे। तो तुम समय दो, मेहनत दो, ऊपर वाला तुम्हें मार्क्स देगा एग्जाम में, अच्छे नंबर देगा एग्जाम में। क्यों परेशान हो, क्यों इधर उधर की बातें सुन करके अपने आप को मायूस करते हो? कुछ दिन इंतज़ार कर लो, तुम्हें भी हंसने का मौका मिलेगा, तुम भी अपने असीर सम्मान से उठाकर दूसरे की चुटकी, दूसरे का मज़ा ले सकोगे, दूसरे के दरवाजे पे जाके अपने भी बाइक का साइलेंसर हुई हुई कर सकोगे, समझे? लेकिन अभी थोड़ा वक्त है। मैं जानता हूँ कि इस वीडियो को देखने वाले ज़्यादा बच्चे नहीं हैं, 2-4 बच्चे हैं जो कम्पार्टमेंट एग्जाम देने वाले हैं। 100 बच्चे देखेंगे, 2-4 बच्चों के काम आएगा। लेकिन मेरा मानना है कि अगर मेरे 100 बच्चे देखते, एक बच्चे को मेरी वीडियो से फ़ायदा होता तो मैं समझूंगा कि मेरा वीडियो बनाना सफल, मेरी मेहनत सफल। क्योंकि जो 2024 में एग्ज़ाम होगा उनके लिए तो अभी समय पड़ा है, उनको पढ़ाना लिखाना समझाना, उनको आगे बढ़ाना, उनको संवारना साजना, समय भरपूर है। लेकिन जो फेल है बच्चा, जो दुख में है, जो तकलीफ में है, उसके लिए 22 जुलाई का डेट फिक्स है। और आज 15 जुलाई है, 15 जुलाई से 22 जुलाई में 7 दिन का समय है। 7 दिन में आप 3 दिन 16 घंटे की वीडियो में दो, अगले 2 दिन दोहराओ, फिर अगले 2 दिन फिर दोहराओ। एग्जाम देने जाओ, अच्छा चेहरा, अच्छी फीलिंग, अच्छी मुस्कान के साथ घर आओ, यही मेरी शुभकामना है, समझे बाबू? तो कम्पार्टमेंट एग्ज़ाम आपकी ज़िंदगी का वो एग्ज़ाम है जो आपको तकलीफ़ से बाहर निकालेगा, जो आपको इसी साल अगले क्लास में जाने के लिए स्वतंत्र कर देगा। तो बस आज इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में। किसी के बहकावे में मत आना, किसी के झलावे में मत आना, किसी के ताना का अपने ऊपर यार असर ना होने देना। You have to ignore every ताना बाना, अब ताना मारने का अंग्रेजी मुझे नहीं पता, लेकिन टीज बोलते हैं, टीज मीन्स चिढ़ाना होता है। तो भाई चिढ़ावेपन का आप इग्नोरेंस करिए, इग्नोर करिए, ठीक है। बस नमस्ते, आपको मेरी तरफ से ढेर सारा आशीर्वाद, ढेर सारा शुभकामना कि आपकी परीक्षा पहली वाली परीक्षा से बहुत अच्छी हो, और उम्मीद मैं ऐसा ही करता हूँ। Thank you.